Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल jrtutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट साइंस का Lecture video लेकर आ गया हूं दोस्तों, जिसमें हम पढ़ने वाले हैं हमारे सेवन स्टैंडर्ड के लिए साइंस सब्जेक्ट का जो हमारा चैप्टर चल रहा था फ्रेंड, जिसका नाम है chapter number 11 cell structure and micro organism. ये जो चैप्टर है हमारा पार्ट टू के सिलेबस का चैप्टर है। तो हमारा इलेवन चैप्टर हमने स्टार्ट किया था प्रीवियस वीक में, हमने मंडे एंड ट्यूसडे को देखा था दोस्तों। तो उसमें हमने देखा था cell structure and micro organism का एक लेक्चर ऑलरेडी कवर हुआ था। आज हम पढ़ने जा रहे हैं हमारा लेक्चर नंबर टू, ठीक है। दूसरा लेक्चर है, बहुत ही इंपॉर्टेंट लेक्चर है दोस्तों। तो जैसा कि आपको पता है कि हमने जब ये लेक्चर को स्टार्ट किया था, चैप्टर को स्टार्ट किया था, कि हमने पढ़ा था कि what do you mean by cell. Cell को समझने की कोशिश की थी कि cell का मतलब क्या होता है, उसके स्ट्रक्चर किस प्रकार होते हैं, cell टिश्यूज में कैसे बनता है, टिश्यूज ऑर्गन सिस्टम में कैसे कन्वर्ट होता है, फिर cell के कौन से कौन से टाइप्स होते हैं वो हमने देखा। तो generally there are two types जो हमने देखा था, plant cell and animal cell, and उसमें कौन कौन से लाइक cell ऑर्गेनल्स प्रेजेंट होते हैं उसके बारे में थोड़ा सा चर्चा किया था। अब उसी को आगे बढ़ाते हुए दोस्तों आज हमारा लेक्चर नंबर टू है, उसको हम लोग को कंटिन्यू करना है और इसमें जो जो cell ऑर्गेनल्स जो इंपॉर्टेंट है वो आपको आज बताने वाला हूं एंड क्या क्या इसके अंदर प्रेजेंट होते हैं वो आपको एक्सप्लेन करूंगा। एंड साथ ही में माइक्रो ऑर्गेनिजम्स का भी कुछ टॉपिक है उसकी भी शुरुआत करेंगे। इसके लिए ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, वीडियो को एंड तक जरूर से देखिएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं बिना किसी टाइम वेस्ट किए। ओके, तो सबसे पहली बात हम लोग को पढ़ना है यहाँ पे cell ऑर्गेनल्स के बारे में। हम लोग को एक चीज पता है दोस्तों कि cell ऑर्गेनल्स जो होते हैं ना, ये अलग अलग प्रकार के होते हैं। जैसे मैंने आपको एक, एक डायग्राम में भी बताया था कि अगर मेरा कोई भी एक cell होता है, cell के अंदर क्या प्रेजेंट होता है, न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है, ठीक है ना। ये cell है, cell के अंदर whether it is a plant cell और एनिमल cell, न्यूक्लियस जरूर प्रेजेंट होता है। और न्यूक्लियस को छोड़ के जो हिस्सा बच जाता है ये होता है आपका न्यूक्लियस, लिख देता हूं इसको यहाँ पे, ये होता है आपका न्यूक्लियस। और न्यूक्लियस को छोड़ के जो व्हाइट वाला हिस्सा यानी कि दिख रहा है आपको जो ये वाला, इसको हम लोग बोलते हैं साइटोप्लाज्म। और यही साइटोप्लाज्म के अंदर क्या होता है, अलग अलग ऑर्गन्स प्रेजेंट होते हैं। किसके ऑर्गन? cell के ऑर्गन्स, इसी के लिए इसका नाम है cell ऑर्गेनल्स। क्या बोलते हैं इसको? cell ऑर्गेनल्स बोलते हैं, करेक्ट है। तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज समझ में आ गया होगा। तो इसमें सबसे इंपॉर्टेंट जो चीजें होती हैं उसी के बारे में, क्योंकि आपका अभी देखा जाए तो सेवन स्टैंडर्ड ये ज्यादा डीप में भी आपको पढ़ना नहीं है, जस्ट बेसिक पढ़ना है आपको जानकारी के लिए, ठीक है। तो सबसे पहला cell ऑर्गेनल जो कि हमारे लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है स्टडी करना, वो जो कि होता है हमारे कोई भी cell का एक बाहर का परत होता है, ठीक है ना, आउटर मोस्ट लाइनिंग जिसको आप बोल सकते हो, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, cell वॉल बोलते हैं। तो cell वॉल एग्जैक्टली क्या होता है ये मैं आपको बताने वाला हूं। और एक चीज यहां पे बता दूं आपको कि cell वॉल सिर्फ और सिर्फ किसमें प्रेजेंट होता है, प्लांट cell के अंदर प्रेजेंट होता है, एनिमल्स के cell के अंदर प्रेजेंट नहीं होता। ये हमने ऑलरेडी लेक्चर नंबर वन में डिस्कस किया है, ठीक है। तो cell वॉल जो होता है ये एक आउटर मोस्ट कवरिंग होता है। इसको आप कैसे बोलोगे कि cell wall is the outer most covering of any cell in the plant cell, आप बोल सकते हो प्लांट cell के अंदर प्रेजेंट होता है। बस इतना आपको जा, जानकारी के लिए याद रखना है। सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट जो cell ऑर्गेनल्स माना जाता है हमारे स्टडी के लिए, जो कि है प्लाज्मा मेम्ब्रेन। ये भी आपको बहुत इंपॉर्टेंट है और इसको याद रखना है, ठीक है। cell मेम्ब्रेन तो आपको समझ में आ गया, जो बाहर का परत था उसको हम लोग cell मेम्ब्रेन बोलते हैं। वैसे एक प्लाज्मा मेम्ब्रेन होता है। अब जैसे मैंने बोला यह आउटर मोस्ट जो कवरिंग था, बाहर से जो कवरिंग था, उसको हमने क्या बोला, cell वॉल बोल दिया। वैसे ही दोस्तों इसके अंदर का भी एक लेयर होगा, अंदर की तरफ से, अंदर की तरफ से ये लेयर है ना, ये अंदर की तरफ से, तो ये अंदर वाला जो लेयर होता है इसको ही हम लोग बोलते हैं प्लाज्मा मेम्ब्रेन। ये आपको याद रखना है, ये आपको कोई जल्दी बताता नहीं है दोस्तों, लेकिन मैं आपको बता रहा हूं यहाँ पे कि outer most covering is called the cell wall and inner most covering, अंदर की तरफ से जो लेयर होता है उसको प्लाज्मा मेम्ब्रेन बोलते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर एक बॉल कंसीडर कर लो, एक रबड़ी बॉल ले लो, आप क्रिकेट खेलते हो, हम लोग भी बचपन में बहुत क्रिकेट खेले दोस्तों, एक लाल वाला बॉल, रबड़ी बॉल जिसको बोलते हैं हम लोग नॉर्मली आम भाषा में, तो वो बॉल को क्या करो, कट करो, तो कट करोगे ना तो आपको दिखेगा एक ऊपर से लेयर तो है ही, ऊपर से लेयर है, लेकिन जब कट किया आपने तो अंदर से भी आपको एक लेयर दिखा, तो वो जो अंदर वाला लेयर है समझ लो कोई भी cell का, उसको प्लाज्मा मेम्ब्रेन बोलते हैं। ये चीज आपको याद रखना है। तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन क्या होता है, इसको cell मेम्ब्रेन भी कहा जाता है। Plasma membrane is also called as the cell membrane, and जो कि क्या होता है, एक अंदर की तरफ से एक थिन लेयर होता है, एक थिन लेयर का कवरिंग होता है जो कि अंदर की तरफ से प्रेजेंट होता है, और वो आपके cell को अंदर की तरफ से प्रोटेक्शन करने के लिए काम आता है एंड काफी ज्यादा फ्लेक्सिबल होता है। क्यों फ्लेक्सिबल होता है? क्योंकि cell जो है अपना स्ट्रक्चर चेंज करता रहता है। cell जो है कभी टर्जिड होता है, टर्जिड मतलब उसके अंदर पानी भर जाता है, कभी फ्लैसिड हो जाता है, यानी कि कभी मोटा होता है, एकदम खाना वाना खा के मोटा हो जाता है, कभी एकदम पतला हो जाता है, तो वो उसका शेप जो है चेंज होता रहता है। तो उसके लिए क्या चीज चाहिए, फ्लेक्सिबिलिटी चाहिए। तो फ्लेक्सिबिलिटी कौन प्रोवाइड कर रहा है यहाँ पे, प्लाज्मा मेम्ब्रेन जो है अंदर से उसको फ्लेक्सिबिलिटी प्रोवाइड कर रहा है। एंड ये जो है मेनली आपको देखने मिलता है एनिमल सेल्स के अंदर, जो कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन जो है होता है वो प्रेजेंट रहता है। इसका मतलब क्या हुआ, प्लांट cell अगर होगा, ध्यान रखना डिफरेंस में बता रहा हूं, प्लांट cell होगा तो प्लांट cell में cell वॉल भी प्रेजेंट होगा और अंदर की तरफ से प्लाज्मा मेम्ब्रेन भी प्रेजेंट होगा, यानी कि बाहर से cell वॉल, अंदर से प्लाज्मा मेम्ब्रेन। लेकिन अगर वो एनिमल cell होगा तो एनिमल cell में मैंने जैसे बोला कि cell वॉल एब्सेंट होता है, प्रेजेंट नहीं होता है, बाहर से कोई लेयर नहीं होता है, सिर्फ और सिर्फ एक ही लेयर होता है जिसको हम लोग बोलते हैं प्लाज्मा मेम्ब्रेन का, जो कि अंदर से रहेगा। तो याद रखना plasma membrane is the only membrane which is the you can say outermost और innermost membrane in case of animal cell, ये आपको याद रखना है। तो ये तो हो गया हमारा सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज जो कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन था। अब मैं थर्ड जो मोस्ट इंपॉर्टेंट cell ऑर्गेनेल्स मानते हैं इसको हम लोग बोलते हैं दोस्तों साइटोप्लाज्म। जैसे कि मैंने आपको यहाँ पे डायग्राम में भी बताया, साइटोप्लाज्म क्या होता है, न्यूक्लियस को छोड़ के जो एरिया बच जाता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, साइटोप्लाज्म बोलते हैं। तो cytoplasm is nothing but the liquid part of the cell which is present inside a cell except the nucleus. Nucleus को छोड़ के जो भी लिक्विड वाला पार्ट है, ये जो दिख रहा है, ये मैंने आपको बताने की कोशिश की, ये पूरा जो लिक्विड वाला पार्ट है इसी को हम लोग क्या बोलते हैं दोस्तों, साइटोप्लाज्म कहते हैं। और यही जो साइटोप्लाज्म होता है वो क्या होता है, एक तरीके से एक स्पेस को ऑक्यूपाई करके रखता है। क्योंकि देखो जैसे कि हमारे बॉडी के अंदर जो स्पेस होता है उसको किसने भर के रखा है, खून ने भर के रखा है, ब्लड ने भर के रखा है। आपको पता ही होगा कि हमारे बॉडी में स्पेस प्रेजेंट है ना, देखा जाए तो अभी हाथ है, हाथ के ऊपर क्या है, मसल्स है, अंदर बोन है, लेकिन वो मसल्स और बोन्स के बीच में क्या फ्लो हो रहा है, ब्लड फ्लो हो रहा है। वैसे cell का जो न्यूक्लियस है और वो जो cell का आउटर मोस्ट और इनर मोस्ट लेयर है उसके बीच में भी कुछ चीज चाहिए, तो एक व्हाइट कलर का ट्रांसपेरेंट लिक्विड होता है जिसको हम लोग साइटोप्लाज्म बोलते हैं, वो आपका जो स्पेस होता है उसको यूटिलाइज करता है। और यही साइटोप्लाज्म के अंदर बहुत सारे cell ऑर्गेनेल्स जो होते हैं वो प्रेजेंट होते हैं, इसी के अंदर cell ऑर्गेनेल्स जो है प्रेजेंट होते हैं। एंड वो cell ऑर्गेनेल्स कौन कौन से होते हैं ये मैं आपको बताऊंगा।
जो कि फोर्थ है हमारा cell ऑर्गेनल्स, ठीक है। cell के ऑर्गन्स कौन कौन से होते हैं वो हम लोग को देखना है। cell ऑर्गेनल्स बोल लो, cell ऑर्गन्स बोल लो, ये हम लोग को पढ़ना है। तो cell ऑर्गन्स की अगर मैं बात करूं, there are so many types of cell organ including the nucleus also. तो न्यूक्लियस की बात कर लो, न्यूक्लियस होता है आपका, ठीक है। हर एक का मैं छोटा छोटा, क्योंकि नॉर्मली आपको डीप में नहीं जाना है कि न्यूक्लियस का वर्किंग क्या है बताओ, ऐसा मैं नहीं बताऊंगा क्योंकि आपके सिलेबस में ही नहीं है वो चीज, और अभी बता दूंगा तो आप लोग कंफ्यूज हो जाओगे, ठीक है। तो आपको बस याद रखना है cell वॉल क्या था, प्लाज्मा मेम्ब्रेन क्या था, साइटोप्लाज्म क्या था। अब मैं बता रहा हूं cell ऑर्गेनल्स क्या क्या होते हैं। तो जैसे मैंने बोला साइटोप्लाज्म के अंदर cell ऑर्गेनल्स बहुत सारे प्रेजेंट है। जैसे हमारा ह्यूमन बॉडी है, ह्यूमन बॉडी के अंदर बहुत सारे ऑर्गन्स प्रेजेंट है, उसी प्रकार हमारा एक cell है और cell के अंदर बहुत सारे ऑर्गन्स प्रेजेंट है, करेक्ट है। तो वही ऑर्गन कौन कौन से है, एक होता है न्यूक्लियस, फिर एक होता है एंडोप्लाज्मिक रेक्टिकुलम, इसका भी एक अलग रोल है, ये सब रोल आपको धीरे धीरे मैं बताऊंगा। एंडोप्लाज्मिक रेक्टिकुलम, ठीक है, एंडोप्लाज्मिक रेक्टिकुलम होता है, गोल्गी बॉडी होता है, ठीक है, गोल्गी बॉडी होता है। फिर अगर हम बात करें वैक्यूल्स होते हैं, ठीक है ना, वैक्यूल्स होते हैं। फिर आपका लिपिड्स होता है, ठीक है। फिर हम लोग बात करें प्लास्टिड्स, लिपिड्स जाने तो लिपिड्स हम नहीं बताएंगे आपको, प्लास्टिड्स बताता हूं मैं आपको, प्लास्टिड्स होते हैं, ठीक है। फिर क्लोरोप्लास्ट होता है, ठीक है। ऐसे बहुत सारे आप देखोगे इतने सारे आ, cell ऑर्गेनल्स होते हैं, लाइसोसोम्स होते हैं। ये तो मैं आपको क्या बता रहा हूँ, जस्ट एक बेसिक चीजें बता रहा हूँ, और इसके अलावा भी बहुत सारे होते हैं, ठीक है ना, जो कि आपके सिलेबस में इंक्लूड नहीं है, ठीक है। तो there are so many types of cell organelles including endoplasmic reticulum, nucleus है, गोल्गी बॉडीज है, लाइसोसोम है, माइटोकॉन्ड्रिया जो मैंने लिखा नहीं यहाँ पे, mitochondria is also known as the power house of the cell, क्यों होता है बताऊंगा रीजन, ठीक है। तो माइटोकॉन्ड्रिया हो गया, vacuoles, plastids and lysosome, there are so many types of cell organelles which is present in your cell, एक प्लांट cell या फिर एनिमल सेल्स के अंदर ये सभी चीज प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। एंड ये सभी में से ये सभी में से देखा जाए तो सबसे इंपॉर्टेंट जो ऑर्गन्स माना जाता है cell के लिए वो माना जाता है दोस्तों न्यूक्लियस। जैसे कि हमको पता है कि आपका जो ह्यूमन बॉडी होता है कि इंसान के शरीर में सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है, हमारा ब्रेन। ब्रेन नहीं रहेगा तो कुछ भी चीज नहीं होगा। वैसे ही समझ लो न्यूक्लियस जो होता है वो एक ब्रेन होता है एक cell के अंदर का। तो nucleus is called as a most important part of the cell organelle माना जाता है। और ये क्या होता है, एक तरीके से डबल लेयर मेम्ब्रेन होता है। यानी कि अगर मैं न्यूक्लियस को यहां से उठा के यहां पे ड्रॉ करने की कोशिश करूं तो न्यूक्लियस क्या होता है, एक दो लेयर का बना होता है। यानी कि इसके ऊपर एक दो लेयर बना होता है और वो लेयर को हम लोग क्या बोलते हैं, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन या फिर न्यूक्लियस मेम्ब्रेन भी बोलते हैं, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन बोल लो, जो भी आपको सही लगेगा आप बोल सकते हो। क्या होता है, उसके ऊपर एक न्यूक्लियर मेम्ब्रेन प्रेजेंट होता है एंड जो कि हर एक फंक्शन जो होता है cell का, जो भी फंक्शन करना है, जैसे कि हमारा ब्रेन कंट्रोल करता है ना, जो मैं बोल रहा हूं आपको अभी, वो भी कौन कंट्रोल कर रहा है, ब्रेन। क्योंकि जो मैं चाहता हूं बोलना वो ब्रेन कंट्रोल करके सिग्नल देके कंट्रोल करवा रहा है। ये हाथ को मैं ऐसे ऐसे हिला रहा हूं, यानी कि ब्रेन मेरा सिग्नल दे रहा है तभी मैं हिला रहा हूं। यानी कि पूरा का पूरा बॉडी का जो मूवमेंट होता है मोस्ट ऑफ द इनवॉलंटरी को छोड़ के, यानी कि हार्ट बीट का धड़कना, स्नीजिंग करना, पलक झपकना, ये सब चीज को छोड़ के बाकी जितने भी मूवमेंट होते हैं ना वो हमारा ब्रेन कंट्रोल करता है। उसी प्रकार cell के अंदर जो न्यूक्लियस होता है वो बाकी मूवमेंट्स को कंट्रोल करता है cell के अंदर। ये चीज आपको याद रखना है। साथ ही में जैसे मैंने आपको बोला न्यूक्लियस का एग्जांपल दे दिया, फिर एक होता है राइबोसोम होता है, ये मैंने लिखा नहीं यहाँ पे, तो यहाँ पे लिख देता हूँ। राइबोसोम्स एक cell ऑर्गेनल होता है जो कि आपका प्रोटीन बनाने में हेल्प करता है, ठीक है ना, प्रोटीन सिंथेसिस का काम करता है। वैसे यहाँ पे जो मैंने बताया आपको क्लोरोप्लास्ट जो होता है प्लांट्स में प्रेजेंट होता है, जो कि ग्रीन पिगमेंट और आपका खाना बनाने में हेल्प करता है प्लांट्स में, आपको पता है ना chlorophyll, that is nothing but chloroplast. फिर आपका सेकंड चीज मैंने यहाँ पे लिखा नहीं, यहाँ पे लिख देता हूँ माइटोकॉन्ड्रिया। तो माइटोकॉन्ड्रिया जो होता है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट cell ऑर्गेनल है, जिसको हम लोग power house of the cell बोलते हैं। क्यों बोलते हैं पावर हाउस? क्योंकि वो एनर्जी बनाता है, यहाँ से लेता है वो जो भी हम लोग ऑक्सीजन लेते हैं या फिर प्लांट्स जो भी कार्बन डाइऑक्साइड लेता है वहां से लेता है, और उसके थ्रू वो क्या करता है, एनर्जी बनाने का काम करता है in the form of ATP, adenosine triphosphate के फॉर्म में वो क्या करता है, एक तरीके से एनर्जी बनाता है, ठीक है। फिर वैसे ही गोल्गी बॉडीज क्या करे, बहुत सारे एक गोनी जैसा स्ट्रक्चर होता है जो कि आपके मटेरियल को स्टोर करने के लिए काम आता है, ठीक है। तो गोल्गी बॉडीज हो गया। वैक्यूल्स जो होता है, ये जो वैक्यूल्स मैंने लिखा था यहाँ पे, वैक्यूल्स जो है वो वेस्ट प्रोडक्ट निकालने को काम आता है, प्लांट्स के cell के अंदर वेस्ट प्रोडक्ट निकालने के लिए काम आता है, ठीक है। एनिमल सेल्स के अंदर क्या होता है, वो छोटा होता है, प्लांट cell के अंदर बड़ा होता है, ये सभी चीज आपको देखना है। फिर जैसे क्लोरोप्लास्ट बोला, फोटोसिंथेसिस प्रोसेस करवाता है प्लांट cell के अंदर, ठीक है। माइटोकॉन्ड्रिया का बता ही दिया, एनर्जी बनाता है, इसके लिए उसको पावर हाउस ऑफ the cell बोलते हैं, ठीक है। तो ये सभी चीज जो मैंने आपको बोला, बहुत सारे ऐसे आपको देखने मिलेंगे जो cell ऑर्गेनल्स है, क्योंकि आपका अभी सेवेंथ है दोस्तों, यहाँ पे आपको ज्यादा डीप में नहीं बताना होता है, आपको कोई पूछेगा नहीं कि गोल्गी बॉडीज का फंक्शन अलग से बताओ, बस आपको ये पूछेगा कि कौन कौन से टाइप के cell ऑर्गेनल होते हैं वो बताओ, क्योंकि आपका सेवेंथ में बेसिक है। तो नॉर्मली उम्मीद करता हूँ कि हमने आज आपको जितने भी टाइप के cell ऑर्गेनल्स थे ये मैंने आपको पूरा बताने की कोशिश की है। एंड नॉर्मली देखा जाए तो cell के अंदर इसके अलावा भी ऐसे बहुत सारे cell ऑर्गेनल्स प्रेजेंट होते हैं जो कि जब आप हायर स्टैंडर्ड में जाओगे ना और ज़्यादा डीप में पढ़ोगे कि एक एक चीज़ बारीकी से आपको समझने मिलेगी। लेकिन अभी के लिए आपको बस इतना ही पढ़ना है एंड बस इतना याद रखना है कि सेल्स क्या होते हैं, सेल्स के दो type plant cell and animal cell में बेसिक डिफरेंस क्या है और कौन कौन से cell ऑर्गेनल्स या फिर कौन कौन से पार्ट जो होते हैं वो प्रेजेंट होते हैं, cell wall, plasma membrane, cytoplasm and ये जो cell ऑर्गेनल्स मैंने लिखाया nucleus, endoplasmic reticulum, Golgi body, ये सभी चीज़ प्रेजेंट होते हैं और इसके छोटे छोटे जो फंक्शंस मैंने बताए एक दो पॉइंट में वो आपको फिलहाल के लिए याद रखना है, ठीक है दोस्तों। तो आज के लिए लेक्चर इतना ही है दोस्तों, इसमें मैंने आपको सिर्फ और सिर्फ बताया कि क्या होता है सेल्स के अंदर के पार्ट एंड आगे मैं कंटिन्यू करने वाला था, लेकिन वीडियो थोड़ा सा छोटा ही रखना चाहता हूं मैं जानबूझ के, क्योंकि जैसे जैसे हम लोग आगे बढ़ेंगे और ज़्यादा मजा आएगा। सिलेबस काफ़ी अच्छा चल रहा है दोस्तों, चिंता करने की बात नहीं है, आराम से हमारा सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा, बस आपको हमारे साथ बने रहना है। तो आज का लेक्चर यहीं पे स्टॉप करता हूं। अगला लेक्चर जब भी लेके आऊंगा लेक्चर नंबर थ्री, उसमें आपको Micro Organisms के ऊपर कुछ पढ़ाऊंगा कि Micro Organisms का बेसिक कहां से शुरुआत हुआ था, क्या-क्या चीजें होती है, नेचर कैसा होता है, साइज कैसा होता है, फिर आगे जाके useful and harmful micro organisms के बारे में भी पढ़ेंगे जो आपके लिए लाभदायक होते हैं और हार्मफुल भी होते हैं। तो ये सभी चीज हम लोग पढ़ेंगे, लेकिन आज नहीं, हमारे अगले लेक्चर में। तो आज के लिए इतना ही। हमारा ये वीडियो आपको कैसा लगा है दोस्तों प्लीज हमें कमेंट करके बताइएगा, अपनी राय और सजेशन जरूर से दीजिएगा। और अगर आपको ये वीडियो थोड़ा भी पसंद आया, यूजफुल लगा है फ्रेंड्स, तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने सारे फ्रेंड्स लोग के साथ, फटाफट से शेयर कर देना दोस्तों। एंड अगर आपने अभी तक इस चैनल को Subscribe नहीं किया है तो फटाफट से हमारे इस यूट्यूब चैनल को Subscribe कर देना, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर देना, ताकि जब भी हम लोग वीडियो लेकर आएंगे ना आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.